बच्चों, आज मैं आपके बीच उपस्थित हुई हूँ कुछ क्वेश्चंस लेकर के चाइल्ड डेवलपमेंट से संबंधित। प्रश्न ये है कि ट्रस्ट एंड मिसट्रस्ट की विशेषताएं हैं। ट्रस्ट और मिसट्रस्ट, विश्वास और अविश्वास की क्या विशेषताएं हैं, क्या गुण हैं? तो इस, इसका जो ऑप्शन आपके पास वो है stranger anxiety, separation anxiety, risk and resilience और चौथा है Erikson's first stage of psychosocial development. कौन सा ऑप्शन सही है इनमें से? विश्वास, विश्वास, ट्रस्ट एंड मिसट्रस्ट, अविश्वास की विशेषताएं हैं, क्या है? करेक्ट आंसर है Erikson's first stage of psychosocial development. Erikson का मनोसामाजिक विकास का ये प्रथम चरण है जिसमें बच्चा विश्वास भी करता है और विश्वास नहीं भी करता है। अक्सर आप देखे होंगे छोटा बच्चा कोई भी बच-, अ, कहता है मेरे गोद में आ जाओ, उसकी माँ रहती है, उसके पापा रहते हैं कोई खड़े हुए, तो तुरंत दूसरे अजनबी के गोद में चला जाता है। लेकिन इसको उस समय उसको विश्वास होता है, लेकिन थोड़ी देर बाद उसको एहसास होता है कि अरे यार ये कहीं मुझे ले जा करके मम्मी से दूर ना कर दे, तो फिर बच्चा रोने लगता है। देखते हो ना, बच्चा हट जाता है, रोने लगता है। तो ये क्या है? Erikson's first stage of psychosocial development. Next question है आपके पास, निम्न में से कौन एक्सप्रेसिव मूवमेंट का उदाहरण है? एक्सप्रेसिव मूवमेंट का उदाहरण निम्न में से कौन सा है? पहला है नृत्य करना, दूसरा है पिक्चर बनाना, तीसरा है कीलें ठोकना, चौथा है पियानो से खेलना। एक्सप्रेसिव मूवमेंट जिसमें हम एक्सप्रेशन करते हैं, सुटेबल आंसर इसमें कौन सा है? एक्सप्रेसिव मूवमेंट का उदाहरण है डांस करना, जिसमें विभिन्न मुद्राएं करती हैं, नाचने का, हंसने का, हाथ ऊपर करने का, पैर आगे पीछे करने का, कमर लचकाने का, कंधा उचकाने का, ये सब क्या है? एक्सप्रेसिव मूवमेंट का उदाहरण है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन इंस्ट्रूमेंटल मूवमेंट का उदाहरण है? इंस्ट्रूमेंटल मूवमेंट, निम्न में से कौन इंस्ट्रूमेंटल मूवमेंट का उदाहरण है? पहला ऑप्शन है नृत्य करना, दूसरा है पजल को सॉल्व करना, तीसरा है स्किपिंग करना, चौथा है acting out a scene. Instrumental का इंस्ट्रूमेंटल मूवमेंट का उदाहरण क्या है? पुटिंग टुगेदर ए पजल। कोई भी पजल होता है उसको सोल्व करता है, उसको एक साथ रखता है, तो इंस्ट्रूमेंटल मूवमेंट का ये एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास कि जो क्रिएटिव बालक होते हैं, रचनात्मक बालक होते हैं, वो क्या छाप छोड़ते हैं, उनमें कौन सा विशेषताएं पाई जाती हैं? जो बच्चे रचनात्मक होते हैं उनमें क्या गुण होता है, क्या विशेषताएं होती है? ऑप्शन है आपके पास हठी और जिद्दी होते हैं, दूसरा है आत्मविश्वासी होते हैं, तीसरा होता है उनमें बहुत उच्च ऊर्जा क्षमता होता है, और चौथा है उपरोक्त सभी विकल्प सही हैं। सही उत्तर क्या है? जो बालक रचनात्मक प्रवृत्ति के होते हैं उनमें कौन सी विशेषताएं पाई जाती हैं? ऑप्शन आपके पास है हठी और जिद्दी होना, दूसरा आत्मविश्वासी होना, तीसरा उच्च ऊर्जावान होना, और चौथा है उपरोक्त सभी। सही उत्तर क्या है? उपरोक्त सभी। जो बालक रचनात्मक होते हैं वो हठी और जिद्दी होते हैं, अपने काम को पूरा करके छोड़ते हैं। पढ़ते हैं तो कहते हैं पूरी किताब पढ़ेंगे, पोएम लिखते हैं तो पूरा लिखते हैं, पेंटिंग करते हैं तो पूरा करके छोड़ते हैं। तो हठी और जिद्दी होते हैं, आत्मविश्वासी होते हैं, उनको सेल्फ पर काफ़ी कंट्रोल होता है। फिर उनमें एनर्जी लेवल बहुत अधिक होता है, वो बच्चे बैठते, बैठने वाले नहीं होते हैं। और सही ऑप्शन क्या है? सभी विकल्प इसका करेक्ट है। नेक्स्ट है आपके पास कि पेरेंटल एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन थ्योरी किसने दिया है? पेरेंटल एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन का थ्योरी किसके द्वारा दिया गया है बताओ। Parental acceptance and rejection theory किसके द्वारा दिया गया है? आपके पास ऑप्शन है रोहनर, दूसरा एंसवर्थ, तीसरा है पियाजे, चौथा है Cooper Smith. Which one is the correct answer? The correct answer is Rohner. Rohner ने इसको दिया है parental acceptance, acceptance and rejection theory. Parental जानते हो, माता पिता, रिजेक्शन अस्वीकार करना, एक्सेप्टेंस स्वीकार करना, ये जो थ्योरी दिया गया है रोहनर ने दिया है। ठीक है, इसके बाद एक क्वेश्चन और पूछती हूँ, निम्न में से किस अवस्था में सिंबॉलिक थॉट डेवलप होता है?
सिंबेलिक, सिंबॉलिक थॉट समझते हो? सांकेतिक, सांकेतिक विचार किस अवस्था में विकसित होता है? बोलो, सांकेतिक विचार किस अवस्था में विकसित होता है? सांकेतिक थॉट किस अवस्था में विकसित होता है? आपके पास है ऑप्शन प्री ऑपरेशन, दूसरा है सेंसोरी मोटर, तीसरा है कॉन्क्रीट ऑपरेशन और चौथा है फॉर्मल ऑपरेशन। किस अवस्था में बालकों का सिंबॉलिक थॉट डेवलप होता है? आपने सब पढ़ा होगा पी एच पियाजे का, एरिक्सन्स का डेवलपमेंट। करेक्ट ऑप्शन है प्री ऑपरेशंस। प्री ऑपरेशंस अवस्था में सिंबॉलिक थॉट डेवलप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, सेल्फ एस्टीम का अध्ययन किसने किया है? सेल्फ एस्टीम तो क्या बोलते हैं? आत्मसम्मान। आत्मसम्मान का अध्ययन किसने किया है? कूपर स्मिथ, पियाजे, एंसवर्थ या इनमें से कोई नहीं? सही उत्तर है कूपर स्मिथ। कूपर स्मिथ ने सेल्फ एस्टीम का अध्ययन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, वो ये कि वह ग्रोथ, बालकों का वह ग्रोथ जो इंट्रायूटेराइन ग्रोथ रिटार्डेशन या रेस्ट्रिक्शन से सर्वाधिक प्रभावित होता है, उसमें सबसे ज़्यादा कौन सा वृद्धि प्रभावित होता है? वह वृद्धि जो इंट्रायूटेराइन ग्रोथ रिटार्डेशन या रिस्ट्रिक्शन से सर्वाधिक प्रभावित होता है वो क्या होता है? मेंटल स्किल बालकों का। ऑप्शन आपके पास चार, मेंटल स्किल, हाइट, वेट या मोटर स्किल। इंट्रायूटेराइन रिटार्डेशन या रेस्ट्रिक्शन के कारण कौन सा ग्रोथ सर्वाधिक प्रभावित होता है? इंट्रायूटेराइन ग्रोथ के रिटार्डेशन या रेस्ट्रिक्शन के कारण सर्वाधिक कौन सा ग्रोथ प्रभावित होता है? बालक का हाइट, बालक का वेट, बालक का मेंटल स्किल या बालक का मोटर स्किल? छोड़ दूं आपके लिए। इंट्रायूटेराइन मतलब बच्चा जब माँ के गर्भ में रहता है और उसमें रिटार्डेशन हो जाती है, उसमें कोई कमी हो जाती है या उसको रेस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है, तो सबसे पहले देखते हो प्री मैच्योर बालक पैदा होता है, उसका वेट सबसे ज़्यादा अफेक्टेड होता है, सर्वाधिक वेट अफेक्टेड होगा, कम वजन का शिशु पैदा होगा। समझ गए? नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, स्टिमुलस रेस्पॉन्स थ्योरीज का केंद्रीय सिद्धांत क्या है? स्टिमुलस रेस्पॉन्स थ्योरी का केंद्रीय सिद्धांत क्या है? Conditioning, experience, law of effect या परसेप्शन? सही उत्तर क्या है बोलो? एस आर, एस आर कहते हैं स्टिमुलस रेस्पॉन्स, स्टिमुलस कहते हैं उत्तेजना, रेस्पॉन्स को कहते हैं क्रिया को। तो उत्तेजना क्रिया थ्योरी का केंद्रीय सिद्धांत कौन सा है? कंडीशनिंग है, एक्सपीरियंस है, लॉ ऑफ इफेक्ट है या परसेप्शन है? सही उत्तर क्या है? कंडीशनिंग। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वो आपके लिए छोड़ती हूँ, देखते हैं कितने बच्चे इसका सही जवाब देंगे। वो ये, निम्न में से कौन रियलिटी प्रिंसिपल्स को ऑपरेट करता है? निम्न में से कौन रियलिटी प्रिंसिपल्स को ऑपरेट करता है? ईगो, ईड, सुपर ईगो या उपरोक्त सभी। रियलिटी प्रिंसिपल को कौन ऑपरेट करता है? ईगो करता है, ईड करता है या सुपर ईगो करता है या ऑल करता है? मैं हिंट दे देती हूँ। ईगो किसको कहते हैं, ईड किसको कहते हैं और सुपर ईगो किसको कहते हैं? पढ़ा होगा आप लोगों ने, फ्रायड का सिद्धांत है, बता देती हूँ। ईगो तो हम सब कहते हैं ईगोइस्ट है, इसमें ईगो बहुत भरा हुआ है, अहंकार भरा हुआ है। ईड क्या है? एक एग्जाम्पल से बताती हूँ। जैसे ये चौदह साल का बालक या पंद्रह साल का बालक कहीं जा रहा है, सुनसान गली है, सुनसान गली में एक सुंदर सी लड़की उसको दिखता है, दिखती है, एक सुंदर सी लड़की उसको दिखाई पड़ती है, बहुत सुंदर लड़की, बहुत क्यूट है, अकेली है, गली लंबी है, या कहो कि जो रास्ता जा रहा है रास्ते में लड़की आगे से चल रही है, पीछे से कोई लड़का आ रहा है, उसकी सुंदरता को देखता है, मुग्ध हो जाता है और ये सोचता है कि लड़की तो कितनी प्यारी है, इसके साथ तो प्रेम कर लिया जाए, इसके साथ तो वो किया जाए जो नहीं करना चाहिए। और जब उसका विचार कुछ भी करने के लिए तैयार होता है, उसको छेड़छाड़ करने के लिए तैयार होता है, उस लड़की के साथ झपट्टा मारने के लिए तैयार होता है, तो इस कंडीशन को हम ईड कहते हैं। ठीक है, ईगो क्या है?
सुंदर सी लड़की दिखती है, लड़का जा रहा है, उसके मन में लालच तो आता है कि लड़की बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत सुंदर है, एक बार उससे बात कर लिया जाए। लेकिन जब बात करता है तो उसके मन में एक आचरण होता है, अच्छा शिष्ट व्यवहार होता है, सोचता है ये मेरी बहन की तरह है, मेरी बहन भी तो रास्ते में इसी तरह से जा रही होगी, तो उसको एज ए सिस्टर देखता है, तो ईगो कहलाता है। और तीसरा सिद्धांत है ये सुपर ईगो का, वही लड़की है, वही लड़का पीछे से जा रहा है, लड़की बेहद सुंदर है, लड़का क्या सोचता है, अरे जा रही है जाने दो, कहीं कोई लड़का इसको छेड़छाड़ ना कर ले, मैं इसको सुरक्षा की भावना से इसके पीछे पीछे चल रहा हूँ और इसको मंजिल तक पहुँचाने का मैं कोशिश कर रहा हूँ। हो सकता है किसी लड़के के मन में इसी इसके प्रति गलत भावनाएँ पनप नहीं जाए, तो ये कहलाता है सुपर ईगो। तो आज मैंने आपको इस दो क्वेश्चंस मैंने समझा दिया है, ये, और एक क्वेश्चंस का मैं जवाब आपसे मांग रही हूँ कि निम्न में से कौन रियलिटी प्रिंसिपल्स को ऑपरेट करता है, ईगो, ईड या सुपर ईगो या इनमें से सभी। और एक लास्ट क्वेश्चंस, एक शिशु के लिंग का निर्धारण किस समय होता है, ये ढूंढ के बताओ आप। कंसेप्शन के समय, गर्भाधान के समय, या पीरियड ऑफ ओवम के समय, या पीरियड ऑफ एम्ब्रियो के समय, या पीरियड ऑफ फीटस के समय। किस समय, किस अवस्था में एक शिशु का माता के गर्भ में लिंग का निर्धारण होता है। तो दो के दो क्वेश्चंस मैं आपको आपके लिए, आपके काम के लिए छोड़ रही हूँ और मैं समझती हूँ कि बच्चे इसका जवाब मुझे देंगे। चलिए मैं कॉलेज जा रही हूँ, टाइम हो गया, काफ़ी पढ़ा दिया आपको। ओके बाय बच्चे।